नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम खास तौर पर उन महिलाओं के लिए जानकारी लेकर आए हैं जो जानना चाहती है प्रेगनेंसी के लक्षण क्या होते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को एक प्यार भरा लाइक ज़रूर दें, क्योंकि इसकी हमें बहुत ज़रूरत होती है। इससे हमें प्रोत्साहन मिलता है आपके लिए और भी अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आने के लिए। और दोस्तों अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। दोस्तों हर महिला सोचती है कि इस महीने अभी तक पीरियड नहीं हुआ है, कहीं मैं प्रेग्नेंट तो नहीं, डॉक्टर के पास जाना अभी ठीक होगा या नहीं, क्या करूं, किससे पूछूं, क्या मैं वाकई प्रेग्नेंट हूं। अक्सर औरतें इस मौके पर सवालों के चक्रव्यूह में फंस जाती हैं। इन तमाम सवालों के जवाब खोजने में कोई और नहीं बल्कि दोस्तों आपका शरीर ही आपकी मदद कर सकता है। अब आप सोच रही होंगी कि भला वो कैसे। तो दोस्तों आपकी इस समस्या में मदद करेंगे गर्भावस्था के दौरान प्रकट होने वाले वह तमाम लक्षण जो हम आपको बताने वाले हैं। बस उन लक्षणों को आपको जानने और महसूस करने की जरूरत है। तो चलिए अब बताते हैं आपको ऐसे कौन कौन से लक्षण हैं जो कि बताते हैं कि आप गर्भवती हो गई हैं। थकान और नींद। दोस्तों क्या आप पूरे दिन थकान और नींद को महसूस कर रही होती हैं? क्या आपकी नींद में इजाफा हुआ है? अगर इसका जवाब आपका हाँ है तो हो सकता है कि आप माँ बनने वाली हो। गर्भावस्था में ऐसा प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का स्तर बढ़ने के कारण होता है। भ्रूण को पोषण पहुंचाने के कारण आप थकान महसूस करने लगती है। नतीजा यह होता है कि आपको नींद आती है। इसलिए इस लक्षण को काम की थकान मत मान लीजिएगा। अपनी खुराक में मिनरल और आयरन युक्त खाद्य पदार्थों को शामिल करें, इससे थकान आपको कम महसूस होगी। जी मचलाना। दोस्तों सुबह के समय जी मचलाना शरीर में भारीपन भी गर्भावस्था का एक लक्षण है। इसकी दर अलग अलग हो सकती है। जानकारों की अगर माने तो अस्सी प्रतिशत महिलाओं में जी मचलाना और उल्टी होने की समस्या दो सप्ताह से आठ सप्ताह तक रहती है। ऐसा एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन की अधिकता के कारण होता है। पीरियड ना आना, यह गर्भावस्था का सबसे स्पष्ट लक्षण होता है। गर्भधारण के शुरुआती आठ हफ्तों के भीतर सिर्फ एक बार हल्की ब्लीडिंग प्रेगनेंसी का लक्षण है। आमतौर पर गर्भावस्था के शुरुआती दिनों में पीरियड भी रुक जाते हैं। इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि माहवारी सिर्फ इसी वजह से रुकी हो, लेकिन सामान्य गर्भ के दौरान इसका रुकना जरूरी है। पीरियड का चक्र कई बार थकान या चिंता के कारण भी असंतुलित हो जाता है। सिर दर्द।
दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान सिर में दर्द भी एक आम समस्या है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन गर्भाशय में मौजूद एक हार्मोन होते हैं जिनके बढ़ने के कारण ब्लड शुगर का स्तर गिर जाता है। इस उतार चढ़ाव के कारण मस्तिष्क की कोशिकाओं पर अतिरिक्त दबाव पड़ता है। इस वजह से सिर में दर्द होने लगता है। स्तनों के आकार में परिवर्तन। गर्भावस्था के शुरुआती दिनों से ही स्तन के आकार में बदलाव महसूस होने लगते हैं। ये बेहद सामान्य यानी कि जनरल लक्षण है। दरअसल स्तन के ऊतक हार्मोन के अति प्रति संवेदनशील होते हैं। गर्भधारण करने के साथ ही हार्मोन जनित बदलाव शुरू हो जाते हैं, जिससे स्तनों में सूजन या फिर भारीपन आ जाता है। पेशाब अधिक आना। जब महिला गर्भवती होती है तब उसके शरीर से अधिक मात्रा में पेशाब निकलती है, क्योंकि किडनी दो गुना काम करती है। इस अवस्था में कोरियोनिक गोनाडोट्रोपिन हार्मोन शरीर में बनने लगता है, जो पेट के निचले हिस्से में रक्त प्रवाह को बढ़ाता है। इसका भी नतीजा यह होता है कि पेशाब अपेक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा आता है। गंध और भोजन में अरुचि। अगर आपको अचानक किसी खास तरह के भोजन से गंध आने लगे, बदबू आने लगे और आप उसे नापसंद करने लगे तो हो सकता है कि आप गर्भवती हों। यह गर्भावस्था का लक्षण हो सकता है। कई महिलाओं के मुंह के कड़वे स्वाद से भी परेशान रहती हैं। वहीं कुछ को किसी खास चीज़ की महक जैसे कि दूध, अंडे या फिर चाय की गंध से परेशानी होने लगती है और वह ऐसे भोजन से बचना शुरू कर देती है। आमतौर पर यह गर्भधारण की पहली तिमाही में ज़्यादा दिखाई देता है। कुछ समय बाद यह अपने आप ठीक हो जाता है। कब्ज। दोस्तों, गर्भावस्था के मुख्य लक्षणों में कब्ज भी शामिल है। आमतौर पर यह प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का स्तर बढ़ने से यह समस्या खड़ी हो जाती है। इस हार्मोन के बढ़ने से मांसपेशियों में ढीलापन आ जाता है और आंत के काम करने की प्रक्रिया भी धीमी हो जाती है, जिससे पाचन धीमा होता है। इसी वजह से कब्ज की समस्या हो जाती है। इस दौरान इसके अतिरिक्त कम फाइबर वाला खान पान, कम पानी पीना, आयरन की गोलियों के सेवन और तनाव आदि के कारण भी कब्ज की समस्या देखने को मिलती है। शरीर का तापमान बढ़ना। यूं तो मासिक धर्म के दौरान भी महिला के शरीर का तापमान बढ़ता है, मगर मासिक धर्म के बाद दस से अठारह दिनों तक शरीर का तापमान बढ़ा रहे तो यह भी गर्भधारण का लक्षण है। गर्भावस्था के दौरान ज़ीरो पॉइंट पाँच सेंटीग्रेड तक शरीर का तापमान बढ़ जाता है। इसे बुखार से कंफ्यूज नहीं करें और बुखार की दवा नहीं लें इस दौरान।
तो दोस्तों ये थी वो सारी ज़रूरी लक्षण जिनको आपको केवल पहचानने की देर है, क्योंकि यही वो सारे मेन लक्षण होते हैं जो कि आपको बताते हैं कि शायद आप गर्भवती हैं। तो दोस्तों यही थी मेरी आज की जानकारी आप सभी महिलाओं के लिए। उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये जानकारी और वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और जानकारी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि सभी इस जानकारी को समझ पाएँ। और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएँ। धन्यवाद दोस्तों।